Hello everyone, namaskar, welcome back to learnwithsimran. I hope you all are doing well and staying safe at your places. So I am back with a new video जिसका टाइटल है प्रिंसिपल्स ऑफ डेवलपमेंट, यानी कि जो हमारा विकास होता है, विकास कुछ सिद्धांत होते हैं जिनके बारे में आज हम जानेंगे, कुछ प्रिंसिपल्स होते हैं जिनके बारे में आज हम जानेंगे। तो शुरू करते हैं। तो पहला प्रिंसिपल है कि प्रिंसिपल ऑफ कॉन्टिन्यूइटी, ठीक है, कि, अ, हमने जाना कि जो हमारी डेवलपमेंट होती है वो एक कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस है, वो फ्रॉम बर्थ टू डेथ चलती रहती है। कॉन्टिन्यूइटी का मतलब भी यही है कि निरंतर जो हमारा विकास है वो होता रहता है। हाँ, कभी वो धीमा हो जाता है, कभी वो बहुत तीव्र, अ, उससे चलता है। तो मतलब जो हमारा डेवलपमेंट है वो, अ, उसकी पेस अलग हो सकती है, यानी कभी वो बहुत रैपिडली हो सकता है या कभी वो बहुत स्लोली हो सकता है। जैसे जो हमारा इन्फेंसी पीरियड होता है फ्रॉम जीरो टू टू, उस समय पर जो हमारा डेवलपमेंट होता है, जो हमारी ग्रोथ होती है वो काफी ज्यादा स्पीडली होती है। वहीं जो जब हम एडोलसेंस को पहुँचने वाले होते हैं तो तब जो हमारी जो डेवलपमेंट होती है उसकी जो पेस होती है वो काफी स्लो पड़ जाती है। तो लेकिन जो हमारा डेवलपमेंट है वो हमारा बर्थ टू डेथ होता है, वो एक कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस है, वो कभी भी रुकता नहीं है। Second principle is principle of uniform pattern, यानी कि यूनिफॉर्मिटी होता है कि जब सब चीज बराबर हो, बिल्कुल सेम हो, तो जो डेवलपमेंट होता है वो सबके अंदर एक यूनिफॉर्म पैटर्न में होता है, यानी कि वो सबके अंदर एक समान रूप से होता है। ठीक है, अब एक समान रूप से कैसे कि, अ, जैसे जितने भी बच्चे होते हैं सबके पहले दूध, दूध के दांत गिरते हैं, जो मिल्क टीथ होते हैं पहले वो टूटते हैं, उसके बाद ही जो हमारे परमानेंट टीथ होते हैं वो आते हैं। तो ये हो सकता है कि किसी बच्चे के पहले टूट गए हो दांत, किसी के बाद में टूटे हो, लेकिन एक पैटर्न जो है वो यूनिफॉर्म है। जैसे कि पहले, अ, क्या होगा, जैसे कि पहले बच्चा नर्सरी क्लास में जाएगा फिर ही बच्चा सेकंड क्लास में जा पाएगा। तो ऐसे ही जो डेवलपमेंट है उसका एक यूनिफॉर्म पैटर्न है कि जो हमारा विकास होता है वो एक यूनिफॉर्मिटी के साथ होता है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा जो आ जाता है वो ये है कि प्रिंसिपल ऑफ इंडिविजुअल डिफरेंस, यानी कि हर एक जो इंडिविजुअल है, हर एक जो बच्चा है, वो हर बच्चा अलग अलग है। ठीक है, उन सभी के अंदर अंतर है, हर एक बच्चे के अंदर, हर इंडिविजुअल के अंदर। यानी कि जो हर बच्चा है वो उसकी जो ग्रोथ होती है, उसका जो डेवलपमेंट होता है वो अपने हिसाब से होता है, वो उसकी पेस पर होता है। हर बच्चा एक समान नहीं होता, सबका दिमाग एक जैसा नहीं होता, कोई किसी चीज को दो दिन में सीखता है, कोई किसी चीज को दो घंटे में ही सीख लेता है। ठीक है, तो ये होता है प्रिंसिपल ऑफ इंडिविजुअल डिफरेंस। उसके बाद आ, जो हम क्या इसमें कह सकते हैं कि जो एक बच्चा होता है, दो बच्चे हैं, दोनों की सेम एज है, लेकिन हो सकता है कि जो कोई बच्चा है वो बहुत ज़्यादा इंटरैक्टिव है, वो सोशेबल है, वो सबसे बात करता है, वहीं जो दूसरा बच्चा है वो एंटी सोशल है, वो एक्सट्रोवर्ट नहीं है, वो काफ़ी ज़्यादा इंट्रोवर्ट है, वो किसी से बात नहीं करता है। तो जो दोनों बच्चे हैं उनका डेवलपमेंट अलग अलग होता है हर बच्चे का।
ठीक है, अगला जो प्रिंसिपल आ जाता है principle of joint product of heredity and environment यानी कि जो हम जीन्स होते हैं, जो हमारी हेरिडिटी होती है, वो हमारी किससे पता चलती है, उसकी जो यूनिट होती है वो क्या होती है, हमारी जीन्स। यानी कि जैसे हमारे जीन्स होंगे, हमारा डेवलपमेंट, हमारी जो ग्रोथ होगी वो वैसी होगी। लेकिन अगर हमें एनवायरमेंट अच्छा नहीं मिला, ठीक है, अगर हमें सपोज हमारे जो पेरेंट्स हैं वो हष्ट पुष्ट हैं, ठीक है, वो बिल्कुल ठीक हैं, हट्टे कट्टे फिट हैं, लेकिन जो बच्चा है उसको ऐसा इन्वायरमेंट मिला ही नहीं, उसको कभी अच्छा खाने को मिला ही नहीं, वो बचपन में ही सपोज वो चोरी हो गया बच्चा, ठीक है, अच्छे हट्टे कट्टे पेरेंट्स है, उनका बच्चा जो है वो चोरी हो गया है और वो किसी झुग्गी में सपोज रहता है, तो क्या वो बच्चा इतना स्वस्थ रह पाएगा जितने उसके माँ बाप है? यानी हेरिडिटी तो अच्छी है, लेकिन जो उसका इन्वायरमेंट है, जो उसको जो वातावरण मिला वो इतना अनुकूल नहीं था, जिसके कारण जो उसका विकास है, जो उसकी डेवलपमेंट है वो अच्छे से हो पाती। तो यानी कि हेरिडिटी और इन्वायरमेंट दोनों ही एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री हैं और दोनों ही ज्वाइंट प्रोडक्ट हैं किस चीज का, डेवलपमेंट का। ठीक है, अब उसके बाद प्रिंसिपल ऑफ टोटल डेवलपमेंट, जो हमारी डेवलपमेंट होती है उसका एक प्रिंसिपल है कि जो डेवलपमेंट होती है वो टोटल होती है, यानी कि वो एक मतलब संपूर्ण रूप से मनुष्य की जो पर्सनैलिटी होती है, एक इंडिविजुअल की जो पर्सनैलिटी होती है उसका जो है अच्छे पूरे हर एक एस्पेक्ट से, हर एक एस्पेक्ट से उसका जो विकास होता है, जैसे कि उसका माइंड का विकास, उसकी मोरालिटी, उसकी नैतिकता का विकास, इंटेलेक्चुअली, उसकी लैंग्वेज का विकास, ठीक है, उसके इमोशंस का विकास। तो ये होता है हमारा प्रिंसिपल ऑफ टोटल डेवलपमेंट। उसके बाद जो हमारा अगला प्रिंसिपल है वो है प्रिंसिपल ऑफ डेवलपमेंट डायरेक्शन, यानी कि जो हमारा विकास होता है, जो हमारी डेवलपमेंट होती है उसकी एक डायरेक्शन यानी उसकी एक दिशा होती है। अब वो दिशा क्या है, दो दिशाएं दी गई हैं, एक है सिफेलोकॉडल और एक है प्रॉक्सिमोडिस्टल। तो पहले है सिफेलोकॉडल। सिफेलोकॉडल में क्या होता है कि जो बच्चे का विकास होता है वो होता है हेड टू टो, यानी बच्चे के पहले सिर का विकास, पहले उसके दिमाग का विकास होता है, फिर उसके बाद उसकी बॉडी का विकास होता चला जाता है निरंतर रूप से। और फिर जो हमारा अगला जो डायरेक्शन है वो है प्रॉक्सिमोडिस्टल। प्रॉक्सिमोडिस्टल यानी कि हमारे हार्ट से लेकर के, यानी हमारी स्पाइनल कॉर्ड, हमारी रीढ़ की हड्डी से बाहर की तरफ, यानी पहले हमारी रीढ़ की हड्डी मजबूत होगी फिर ही हमारे जो है हाथों का, हमारी उंगलियों का, हमारी इन मसल्स का विकास होगा। ठीक है, तो ये होता है सिफेलोकॉडल और प्रॉक्सिमोडिस्टल सीक्वेंस। ठीक है, अब अब देखो आगे चलते हैं, हमारा अगला प्रिंसिपल है principle of variation in rate of growth and development, कि जो हमारा ग्रोथ और डेवलपमेंट होता है उसका जो रेट है वो वेरिएट हो सकता है, यानी वो अलग अलग हो सकता है। जैसे कि मान लो कि बच्चे की हाइट तो ग्रो कर गई, उसकी ग्रोथ हो गई, हाइट उसकी बढ़ गई, लेकिन उसका डेवलपमेंट नहीं हुआ, उसका विकास नहीं हुआ। ठीक है, वो दिमागी तौर पर मतलब बच्चे की हाइट तो बढ़ गई, बच्चा हो गया, ठीक है, चौदह साल का है सपोज बच्चा, बच्चे की हाइट बढ़ गई अच्छी खासी, लेकिन जो बच्चा है उसका दिमाग अभी सात साल के बच्चे जितना है। तो यानी कि जो ग्रोथ और डेवलपमेंट है वो दोनों अलग अलग पेस पर चलती है, ग्रोथ अपने हिसाब से चलती है, डेवलपमेंट का अपना रेट होता है। ठीक है, अब उसके बाद क्या है, अगला पॉइंट है principle of predictability of development, यानी कि जो हमारा विकास होता है, जो हमारी development होती है वो प्रिडिक्टेबल होती है, हम उसको प्रिडिक्ट कर सकते हैं, हम उसको, अ, गेस कर सकते हैं कि हाँ बच्चे की इतनी development हुई है। जैसे कि हम जो बच्चे की इंटेलिजेंस है उसको हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं, उससे कुछ सवाल पूछ के कि हाँ अगर मतलब बच्चे को ये चीज़ें आती है तो बच्चा इंटेलिजेंट है, या बच्चे के ये इंटरेस्ट है, या उसकी कैपेबिलिटी के हिसाब से हम कह सकते हैं कि हाँ अगर इस बच्चे के अंदर ये कैपेबिलिटी है तो ये इस फील्ड में अच्छा कर सकता है। ठीक है, अगला हमारा जो प्रिंसिपल है वो आता है principle of development from general to specific, यानी कि जो होता है कि जो बच्चा है वो पहले जनरल चीजों को सीखता है, उसके बाद स्पेसिफिकली यानी अलग-अलग उनको करना सीख जाता है। जैसे कि मान लो अगर आप बच्चे को खाना भी देते हो खाने के लिए, तो बच्चा पहले उस खाने को हाथ से खाता है। ठीक है, अगर आप उसको चम्मच देते हो तो वो चम्मच को दोनों हाथों से ऐसे पकड़ के ऐसे खाता है, लेकिन धीरे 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 बच्चा चम्मच का स्पेसिफिक यूज सीख जाता है, वो अच्छे से चम्मच से खाना सीख जाता है। या हम एक और एग्जाम्पल ले तो पहले जो होता है बच्चा क्या करता है, बच्चा जितनी भी आसमान में, अ, कोई भी बर्ड उड़ रहा है उन सभी को बच्चा क्या कहता है, चिड़िया कहता है। ठीक है कि देखो चिड़िया, कबूतर को भी वो चिड़िया कहेगा, मोर को भी वो चिड़िया कहेगा, उसके लिए उड़ने वाला पक्षी क्या है, चिड़िया है। लेकिन बाद में वो सीख जाता है कि ये मोर है, ये कबूतर है, ये चील है, ये बाज है। तो ये क्या होता है, जनरल टू स्पेसिफिक का प्रिंसिपल। अगला प्रिंसिपल है principle of integration. Principle of integration में ये है कि जो बच्चे का विकास होता है वो कैसे होता है कि पहले बच्चा, पहले बच्चे ने पूरा हाथ यूज करना सीखा, ठीक है, पहले वो पूरा हाथ हिलाता, फिर वो सीखता है कि फिंगर से कैसे पेन ग्रैब करना है, ठीक है, और उसके बाद अपने हाथ को, अपने हाथ की मूवमेंट को और उंगलियों की मूवमेंट के साथ वो इंटीग्रेट करके लिखना सीख लेता है। ये होता है इंटीग्रेशन, यानी जब हम हाथ की मूवमेंट और फिंगर्स की मूवमेंट यानी जनरल और स्पेसिफिक को जब हम, अ, इंटीग्रेट कर देते हैं वो होता है हमारा principle of integration of development. आगे आ जाता है हमारा नेक्स्ट पॉइंट है कि principle to think from concrete to abstract. Concrete होता है जो हमारे सामने प्रेजेंट हो, जो मूर्त हो, जिसको हम देख सके, जिसको हम छू सके, और एब्स्ट्रैक्ट होता है जो अमूर्त हो, जिसको हम देख नहीं सकते, सिर्फ महसूस कर सकते हैं, छू नहीं सकते, वो होता है एब्स्ट्रैक्ट, यानी जो हम सिर्फ सोच सकते हैं, जो इमेजिनेटिव होता है। ठीक है, तो जो ये प्रिंसिपल है ये कहता है कि जो बच्चा है वो पहले कॉन्क्रीट चीजों को सीखता है, वो पहले कॉन्क्रीट चीजों के बारे में बता सकता है, फिर ही उसकी जो एब्स्ट्रैक्ट है वो development होती है। ठीक है, अगला है principle of outer control to inner control. Outer to inner control में क्या होता है कि जो बच्चे हैं वो शुरुआती तौर पे अपने आप पे कंट्रोल नहीं कर सकते, मतलब अगर उनको किसी बड़े ने कह दिया कि यहीं बैठे रहो तो बच्चा यहीं बैठे रहता है, उसको तब तक अपनी समझ नहीं होती कि उसको बैठना है या उसको जाना है या नहीं। लेकिन ग्रेजुअली जब बच्चे की जैसे जैसे विकास होता है, जैसे जैसे बच्चे की development होती है, तो बच्चा आउटर कंट्रोल छोड़ करके उसके अंदर अपना इनर कंट्रोल आ जाता है, उसके बाद अपने बिलीफ्स, अपनी वैल्यूज जो है बच्चे की डेवलप हो जाती हैं। उसके बाद अगला पॉइंट आ जाता है principle of correlation. Principle of correlation में ये है कि जैसे हमने जाना कि development बहुत प्रकार की होती है, इमोशनल development होती है, physical development होती है, मेंटल development होती है। तो सपोज कोई बच्चा जो है वो फिजिकली डेवलप नहीं है या फिजिकली हैंडीकैप है, ठीक है, तो ऐसा माना जाता है कि उस बच्चे का जो, उस बच्चे का जो सोशल, जो उसका सामाजिक रूप से जो उसकी development होगी वो भी कम होगी। यानी जो हैंडीकैप बच्चा होता है वो सोशली भी हैंडीकैप उसको एक तरीके से, अ, देखा जा सकता है कि ज़्यादा बच्चे उसके साथ इंटरेक्ट नहीं करते हैं। तो ये क्या है, प्रिंसिपल ऑफ कोरिलेशन, की जो अलग-अलग development होते हैं वो एक दूसरे से कोरिलेट करते हैं।
उसके बाद अगला है, लास्ट है principle of rate of growth and development in male and female. तो इस प्रिंसिपल में क्या होता है कि जो ग्रोथ और डेवलपमेंट होती है वो फीमेल्स की ज्यादा जल्दी हो, ज्यादा जल्दी होती है, uh, इफ कंपेयर्ड देन बॉयज, यानी कि जो लड़कियां होती हैं वो ज्यादा जल्दी मैच्योर हो जाती हैं, वो ज्यादा जल्दी ग्रो कर जाती हैं इफ कंपेयर्ड टू, एज कंपेयर्ड टू बॉयज। ठीक है, तो ये हमारे पॉइंट्स थे, ये हमारे कुछ प्रिंसिपल्स थे ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के। आई होप आप सभी को समझ आया होगा, everything is clear. Thank you so much for watching. Please do like, share and subscribe to my channel for more such stuff. Thank you for watching.